जय हिंद, वंदे मातरम। मेरा वीडियो उन छात्रों के लिए है जो RtjCO के पेपर देने वाले हैं। तो बहुत सारे कमेंट आते हैं कि सर हम बहुत अच्छे से तैयारी कैसे कर सकते हैं जिससे हमारा पेपर निकल जाए। तो आज का वीडियो उन्हीं युवाओं के लिए है जो आगे आने वाले पेपर के लिए तैयार बैठे हैं और तैयारी कर रहे हैं। तो मैं भैया सभी महानुभावों से कहना चाहूँगा कि आप लोग सबसे पहले तो सही चीज़ें जानिए, इसके बाद आप लोग तैयारी करिए। बंदे लगे हुए हैं अंधाधुंध, इसी बीच में वो अनुष्ठान के कार्य कर रहे हैं। बहुत सारे बंदे जो ऑनलाइन क्लासेस पढ़ते हैं उनके बारे में भी बोल रहा हूँ, और जो बंदे हमसे जुड़े हुए उनसे भी कह रहा हूँ कि अभी थोड़ा सा आप लोग समय निकाल कर थोड़ा शिक्षा पर ध्यान दीजिए। इसके बाद अनुष्ठान तो आपको पूरा आजीवन इनके जीवन भर करना ही करना है। तो मैं इसके अलावा अब मैं प्रॉपर आप लोगों को तरीका बताऊंगा कि आपको rtjco में पढ़ना क्या है और आपको पेपर की तैयारी कैसे करना है। देखो भैया, आपको पता है कि जो मेरिट बनती है वो मेरिट किससे बनती है आप लोगों की? वो मेरिट बनती है आपके धर्मशास्त्र के पेपर से। आपको सामान्य ज्ञान में ज़्यादा मेहनत दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस ये थोड़ा करंट रखो आप लोग, वो आपका जो बेसिक नॉलेज है उसको हंड्रेड परसेंट अच्छे से अभ्यास करके रखो। आपको पचास नंबर का पेपर आता है तो उसमें अगर आप पच्चीस क्वेश्चन भी करते हो तो आप क्वालिफाई हो जाते हो, यानी कि आपके पचास नंबर पक्के आ जाते हैं। बशर्ते आपको माइनस मार्किंग वाली चीज़ें नहीं छेड़ना है। अगर आपको लगता है ये क्वेश्चन कन्फ्यूजन में है या गलत हो सकता है, उस पर आपको हाथ नहीं लगाना है। जो आपके क्वेश्चन करेक्ट हैं उन पर टिक करना है, जिसमें असमंजस है उसको नहीं करना है, जिसको लगता है हंड्रेड परसेंट श्योर हो तो उसको वो आपको टिक ज़रूर करना है, ठीक है। तो आप लोगों को सामान्य ज्ञान में, सामान्य का <clears throat> ज्ञान का जो फर्स्ट पेपर होता है उसमें आप लोगों को क्या करना है कि बीस से पच्चीस प्रश्न, अगर आप पच्चीस प्रश्न तो करना ही करना है, क्योंकि आपको चालीस से पचास नंबर तो लाना ही लाना पड़ेगा। चालीस नंबर तो क्वालिफाई के लिए हो गए, इसके बाद पचास परसेंट, पचास नंबर तो आपको नॉर्मली आना चाहिए। इसके बाद अब आपका प्रेशर होना चाहिए, आपकी तैयारी होनी चाहिए धर्मशास्त्र पे। कई बंदे यही भूल जाते हैं कि वो किताबें ले लेते हैं, कहीं से भी किताबें ले लेते हैं और वो कुछ भी पढ़ते रहते हैं। देखो किताबों में आप पिछला पेपर उठा के देखना, पिछला पेपर उठा के देखना, दुनिया की कोई भी किताब इकट्ठी कर लेना, पंद्रह नंबर से ज़्यादा आपका नहीं फंसा होगा। पेपरों में जो आता है वो बेसिकली आपके अभ्यास पर आता है, आपके कर्म, कर्मकांड से संबंधित, संबंधित आता है, आपकी रामायण से संबंधित आता है, आपकी रामचरितमानस से संबंधित आता है, आपके महाभारत से संबंधित आता है, आपकी स्मृतियों से संबंधित आता है, आपके वेदों से आता है, आपके पुराणों से आता है। इसके बाद आपको पता है कि जो किताब होती है उसमें सारा मटेरियल नहीं मिलता है आपको। पिछला पेपर उठाकर देख लो, पंद्रह से ज़्यादा प्रश्न नहीं आए हैं किताबों से, वो सब प्रश्न बाहर से ही आए हैं। बाहर से कहाँ से आए हैं? यानी कि <clears throat> समस्त जो सब्जेक्ट हैं उनमें से थोड़ा थोड़ा सब में से आया है, वो आप लोग वो चीज़ भूल जाते हो। तो Bundelkhand Academy आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए कि आपकी जो चीज़ें छूट रही हैं वो भी हम लोग Bundelkhand Academy आपकी कवर करा देते हैं। यानी कि पंद्रह जो प्रश्न आपके परीक्षाओं में आते हैं, बुकों में से, उसके अलावा जो प्रश्न कहाँ से आते हैं वो हमको पता है कहाँ से आते हैं। तो इसलिए Bundelkhand Academy से कनेक्ट कनेक्शन रखना, आपको कनेक्ट रहना, यानी कि हम लोगों से जुड़े रहना क्यों आवश्यक है, आप समझ गए होंगे कितना ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद अब आप लोगों को क्या करना है कि जो धर्मशास्त्र का पेपर होता है उस पर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि आपकी जो मेरिट बनेगी वो धर्मशास्त्र के हिसाब से ही बनेगी, ये बात ध्यान रखो। जितने ज़्यादा नंबर आपके धर्मशास्त्र में होंगे उतने ज़्यादा चांसेस आपके मेरिट में आने के हो जाएंगे। इसके बाद आपका जो साक्षात्कार होगा वो भी धर्म पर ही होता है, आपको पता है। अगर आप रिटर्न की बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हो तो इस तैयारी में आपकी उसकी भी तैयारी हो जाएगी, किसकी, आपकी साक्षात्कार की, दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। क्योंकि आप Bundelkhand Academy में जो पढ़ते हो उसमें कर्मकांड भी पढ़ते हो आप, और आप लिखित परीक्षा की तैयारी भी करते हो। तो इसलिए सत्संग में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखो मैं इसलिए बोलता हूँ कि Bundelkhand Academy क्लास लेना इसलिए आवश्यक है क्योंकि इसमें सत्संग होता है और सत्संग में हर प्रकार के प्रश्न उठते हैं। एक प्रश्न की बात आती है, जब मैं एक प्रश्न संबंधित कम से कम आपको पाँच प्रश्न और बता देता हूँ, तो ये आपकी इसलिए तैयारी की फुल गारंटी होती है आप लोगों की, कि यहाँ पर इसलिए हम लोग फुल गारंटी लेते हैं कि आपका सिलेक्शन हम लोग करा के मानेंगे कैसे भी करके। समझ में आ गया आप लोगों को क्या करना है। आप लोगों को सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन तो आपको करना ही करना है, बीस से पच्चीस परसेंट हो जाएंगे तब भी आपका काम चल जाएगा। लेकिन धर्मशास्त्र में जितना ज़्यादा हो सकता है नंबर खींचने की कोशिश करना, क्योंकि मेरिट धर्मशास्त्र पे और आपके साक्षात्कार पर जाती है, ये बात ध्यान रखो। जो भी समस्या आप हम लोगों से फ़ोन कर सकते हो, हमें कमेंट कर सकते हो, यहाँ से जो भी हेल्प लेना चाहते हो तो ये नंबर डला है उस पर आप जाके फ़ोन कर सकते हो और हमसे आपकी जो भी परेशानी है वो सुना सकते हो। जय हिंद।